ekkavita संघर्षों के नाम, ekkavita प्रतिरोध के नाम, ekkavita उम्मीदों के नाम, ekkavita तनी हुई मुट्ठियों के नाम, ekkavita अपने वजूद के नाम, ekkavita आपके नाम। क्या तुम जानते हो पुरुष से भिन्न एक स्त्री का एकांत? घर, प्रेम और जाति से अलग एक स्त्री को उसकी अपनी जमीन के बारे में बता सकते हो तुम? बता सकते हो सदियों से अपना घर तलाशती एक बेचैन स्त्री को उसके घर का पता? क्या तुम जानते हो अपनी कल्पना में किस तरह से एक ही समय में स्वयं को स्थापित और निर्वासित करती है एक स्त्री? सपनों में भागती एक स्त्री का पीछा करते कभी देखा है तुमने उसे रिश्तों के कुरुक्षेत्र में अपने आप से लड़ते? तन के भूगोल से परे एक स्त्री के मन की गांठें खोलकर कभी पढ़ा है तुमने उसके भीतर का खौलता इतिहास? पढ़ा है कभी उसकी चुप्पी की दहलीज पर बैठ शब्दों की प्रतीक्षा में उसके चेहरे को, उसके अंदर वंश बीज बोते क्या तुमने कभी महसूसा है उसकी फैलती जड़ों को अपने भीतर? क्या तुम जानते हो एक स्त्री के समस्त रिश्ते का व्याकरण? बता सकते हो तुम एक स्त्री को स्त्री दृष्टि से देखते उसके स्त्रीत्व की परिभाषा? अगर नहीं तो फिर जानते क्या हो तुम रसोई और बिस्तर के गणित से परे एक स्त्री के बारे में? ये पंक्तियां हैं निर्मला पुतुल के। और आज ekkavita आपके नाम श्रृंखला के इस खास एपिसोड में मैं जिस कवित्री के बारे में आपसे बात करने और उसके कुछ कविताएं आपसे साझा करने के लिए आया हूं, वो कवित्री एक आदिवासी पृष्ठभूमि की पहचान भी रखती है, एक महिला होने की पहचान भी रखती है, एक उपेक्षित तिरस्कृत कर दिए गए भारत के टुकड़े से बोलती हुई एक नागरिक की पहचान भी रखती है। आज ekkavita आपके नाम श्रृंखला में हम एक साथ कई पहचानों के छोर पर खड़े होकर के एक कवित्री क्या लिखती है, कौन सी बात कहती है, उसे हम क्यों सुन नहीं पाते, इसकी उम्मीद में मैं ये कविताएं आपसे साझा करने जा रहा हूं। ekkavita आपके नाम श्रृंखला के इस खास एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं मशहूर कवित्री निर्मला पुतुल के बारे में। अभिवादन कबूल करिए लक्ष्मण यादव का और स्वागत है आपका ekkavita आपके नाम श्रृंखला के इस खास एपिसोड में। ekkavita आपके नाम। निर्मला पुतुल निर्मला पुतुल का जन्म 6 मार्च 1972 को झारखंड के दुमका जिले के दुधनी कुरवा गांव में एक गरीब आदिवासी परिवार में हुआ। बहुत सामान्य पृष्ठभूमि रही, गरीब घर की रही, शिक्षा दीक्षा वहां अपने इलाके के क्षेत्रीय स्कूल से हुई और इग्नू से उन्होंने राजनीति शास्त्र में बीए की डिग्री प्राप्त की। दो दशकों से अधिक समय से आदिवासी महिलाओं के विस्थापन, पलायन, उनके आदिवासियों की ऊपर होने वाले जुल्म और ज्यादती और खासकर उनमें आदिवासी महिलाओं के ऊपर जो जो जुल्म और ज्यादती हुई, आदिवासियों का इतिहास क्या है, आदिवासियों के संघर्ष की दास्तानें क्या हैं, इन सब पर कविताएं लिखती रहीं। मानवाधिकार को लेकर के उन्होंने कविताएं लिखी, संपत्ति का अधिकार, लैंगिक भेदभाव और इस पूरे सवाल को आदिवासी महिला के नजरिए से उन्होंने अपनी कविताओं में पिरोने की कोशिश की है। ग्रामीण, दलित, पिछड़ी, आदिवासी, आदिम जनजाति की तमाम महिलाओं के बीच शिक्षा व जागरूकता के प्रसार के लिए ये खुद काम करती हैं। प्रत्यक्ष राजनीति में उतरने से भी परहेज नहीं किया और अपने ग्राम पंचायत से मुखिया पद पर भी चुनी गई और राजनीति के कविता से लेकर के राजनीति तक के दायरे में रह करके जिसे सोचा, समझा, जिन बातों को महसूस किया, उसके लिए लड़ाई भी लड़ी, जमीन पर संघर्ष भी किया, तमाम संगठनों को बना करके भी काम किया और जब जरूरत पड़ा तो राजनीति में उतर करके सीधे उसे डिलीवर करने, उस उस सोचे गए ख्वाब को पूरा करने की भी कोशिश की। कविता लेखन की शुरुआत इन्होंने अपनी मातृभाषा संथाली से की, फिर हिंदी में भी कविताएं इन्होंने लिखी हैं और इनकी कविताओं में एक खास किस्म का विद्रोही स्वर मिलता है, एक आक्रोश, एक विद्रोह। अमूमन हिंदी की दुनिया में दलित विमर्श, स्त्री विमर्श पर एक आरोप लगाया गया कि इनके यहाँ केवल आक्रोश है, पीड़ा है, दुख है, कोई कोई जीवन को लेकर के राग नहीं है। बार बार दलित स्त्री, महिलाएं या आदिवासी या पिछड़े तबके के पृष्ठभूमि से आने वाले लोगों ने यह बात दावे से कही कि जब कोई व्यक्ति अपने जीवन के अनुभव साझा करेगा, क्योंकि उसका बोध उसके जीवन बोध से निर्मित है, तो उसके जीवन बोध से ही निर्मित है उसका स्वबोध, उसका नागरिक बोध, उसका कवि बोध भी, तो उसमें वो पीड़ा, वो दुख, वो ज्यादती, वो विद्रोह भी नजर आएगा। आप केवल पीड़ा देखते हैं, आप उसके भीतर छिपे हुए विद्रोह तक नहीं जाते। और विद्रोह अगर नहीं है तो किसी भी सभ्यता में कोई बदलाव, कोई नयापन या उस सभ्यता की पूरी कहानी भी नहीं कही जा सकती है।
इसलिए आज जब मैं निर्मला पुतुल की कविताएं आपसे साझा कर रहा हूं तो मेरी कोशिश यह है कि आप उस विद्रोह को देखें, केवल पीड़ा नहीं, आदिवासी महिला जो इस एक बड़े से भारत के भूगोल में एक हाशिए पर ढकेल गए एक आदिवासी कोने से बोल रही हैं, आदिवासी महिला की पहचान के साथ बोल रही हैं, उनके संघर्ष को, उनके विद्रोह को, उनकी आत्म को वो अपनी कविताओं में रच रही हैं। निर्मला पुतुल ने संथाली भाषा के साथ साथ हिंदी में भी कविताएं लिखी और इनका पहला कविता संग्रह अपने घर की तलाश में संथाली और हिंदी दोनों भाषाओं में प्रकाशित हुआ लगभग 2004 के आसपास। 2005 में इनका एक बहुत प्रसिद्ध कविता संग्रह आया, नगाड़े की तरह बजते शब्द। और पहली बार जंगल के बाहर शहर के में किसी आदिवासी स्त्री द्वारा कविता के स्वर में अपने अस्तित्व का, अपने वजूद का, अपने संघर्ष का, अपने विद्रोह का, शब्दों का नगाड़ा, नगाड़ा आप समझते हैं एक ऐसा वाद्य यंत्र जिसमें एक शोर है, उससे अपनी बात कहने की बात। और जब भी इस तरह की कविताएं लिखी गई, और 2014 में उनका तीसरा कविता संग्रह आया बेघर सपने, तमाम कविताओं के इनके अनुवाद हुए, अलग अलग भाषाओं में अनुवाद हुए, कई जगहों के पाठ्यक्रमों में निर्मला पुतुल की कविताएं पाठ्यक्रम में शामिल हैं। तो अब मैं जिन कविताओं को आपसे साझा करने जा रहा हूं, उन कविताओं में आप देखेंगे कि एक भारत जिसे हम मध्यवर्गीय खाए पिए अघाए मुख्य जमीनी भूभाग पर रहते हुए लोग जो अपने थोड़े से भूगोल को ही पूरा भारत मानते हैं, अपनी भाषा को पूरा भारत की भाषा मानते हैं, अपनी संस्कृति, अपने धर्म, अपनी मान्यता, अपने जीवन संघर्ष, अपने जीवन बोध को पूरे भारत का जीवन बोध मानकर आरोपित करते हैं, क्योंकि ये एक छोटे से भूगोल में रहते हैं जो समतल है, जिनकी भाषा सत्ता की भाषा है, जिनका संस्कृति, जिनका धर्म थोड़ी संख्या में ज्यादा है, इसलिए वही वो भारत मानते हैं। लेकिन कविताएं, साहित्य, समाज यह नहीं मानता। समाज उस विविधता में हाशिए पर ढकेल दिए गए समाज की भी आवाज सुनना चाहता है। और अगर आप भारत की बात करेंगे तो आपको आदिवासी की बात करनी पड़ेगी, आपको एक महिला की बात करनी पड़ेगी, आपको भारत के भूगोल के उस हाशिए पर ढकेल दिए गए उन जगहों का जो भारत में खनिज संपदा के लिहाज से सबसे ज्यादा उर्वर है, लेकिन विकास के नाम पर विनाश पहुंचाए जाने के साथ आदिवासियों के विद्रोह को लेकर के जानता ही नहीं वो भारत उसके बारे में। यानी उस भारत की तस्वीर निर्मला पुतुल अपनी कविता में रच रही होती है जिस भारत को सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम का भारत जानता ही नहीं या जानना चाहता ही नहीं। निर्मला पुतुल की कविताएं उस विद्रोह के साथ भद्रलोक के भारत को जो आरोपित करता है अपने को पूरे भारत के रूप में, उसके सामने एक चुनौती बनकर पेश आती है। आप सुनिए निर्मला पुतुल की कविताओं को और पहचू पहचान और वहां तक जाइए जहां निर्मला पुतुल अपनी कविताओं के जरिए ले जाना चाहती है। पहली कविता का शीर्षक है आदिवासी स्त्रियां।
उनकी आंखों की पहुंच तक ही सीमित होती उनकी दुनिया। उनकी दुनिया जैसे कई कई दुनियाएं। व्याकरण के लिहाज से आपको दुनियाएं शब्द गलत लगेगा, लेकिन कवि कई बार व्याकरण से आगे जाकर के अपनी बात को प्रभावशाली ढंग से कहने के लिए बलाघात करते हुए शब्दों का प्रयोग करेगा। आपकी नजर में एक भारत है, एक दुनिया, एक जिंदगी, एक पहचान है, एक धर्म है, एक संस्कृति है, एक भाषा है, एक किस्म की महिला है। निर्मला पुतुल की कविताओं में वो कई दुनियाओं को समेटी हुई महिला है। उसकी आंखों की पहुंच तक सीमित होती है उसकी दुनिया। उनकी दुनिया जैसे कई कई दुनियाएं शामिल हैं इस दुनिया में। नहीं जानती वे, वे नहीं जानती कि कैसे पहुंच जाती है उनकी चीजें दिल्ली। वे नहीं जानती कि कैसे पहुंच जाती है उनकी चीजें दिल्ली, जबकि राजमार्ग तक पहुंचने के पहले ही दम तोड़ देती उनकी दुनिया की पगडंडियां। नहीं जानती कि कैसे सूख जाती हैं उनकी दुनिया तक आते आते नदियां। नहीं जानती कि कैसे सूख जाती हैं उनकी दुनिया तक आते आते नदियां। तस्वीरें कैसे पहुंच जाती हैं उनके महानगर। नहीं जानती वे, नहीं जानती। अगली कविता का शीर्षक है बिटिया मुर्मू के लिए। उठो कि अपने अंधेरे के खिलाफ उठो, उठो अपने पीछे चल रही साजिश के खिलाफ। उठो कि अपने अंधेरे के खिलाफ उठो, उठो अपने पीछे चल रही साजिश के खिलाफ। उठो कि तुम जहां हो वहां से उठो, जैसे तूफान से बवंडर उठता है, उठती है जैसी राख में दबी चिंगारी। देखो अपनी बस्ती के सीमांत पर जहां धाराशायी हो रहे हैं पेड़। देखो अपनी बस्ती के सीमांत पर जहां धराशायी हो रहे हैं पेड़, कुल्हाड़ियों के सामने असहाय रोज नंगी होती बस्तियां, एक रोज मांगेंगे तुमसे तुम्हारी खामोशी का जवाब। कुल्हाड़ियों के सामने असहाय रोज नंगी होती बस्तियां, एक रोज मांगेंगे तुमसे तुम्हारी खामोशी का जवाब। सोचो, तुम्हारे पसीने से पुष्ट होते दाने एक दिन लौटते हैं, तुम्हारा मुंह चिढ़ाते तुम्हारी ही बस्ती की दुकानों पर। कैसा लगता है तुम्हें जब तुम्हारी ही चीजें तुम्हारी पहुंच से दूर होती दिखती हैं।
इसी कविता का एक दूसरा भाग, इन सदियों का क्या है, आएंगी जाएंगी। इन सदियों का क्या है, आएंगी जाएंगी। क्या आप भी विश्वास करने लायक बचा है यह समय? तुम्हारे विश्वास की जड़ें आखिर कितनी गहरी हैं? तुम्हारे विश्वास की जड़ें आखिर कितनी गहरी हैं? समय के द्वारा लगातार कुतरे जाने के बावजूद क्या वे पाताल में गई हैं? जबकि तुम्हारे हिस्से में भूख और थकान के सिवा सिवा एक बेहतर जिंदगी की उम्मीद के शायद कुछ भी नहीं है। विडंबना ही है कि ईश्वर पर सबसे ज्यादा कैसे करती हो विश्वास। और इस कविता का तीसरा बंद, वे दबे पांव आते हैं तुम्हारी संस्कृति में, वे दबे पांव आते हैं तुम्हारी संस्कृति में, वे तुम्हारे नृत्य की बड़ाई करते हैं, वे तुम्हारी आंखों की प्रशंसा में कसीदे पढ़ते हैं। वे कौन हैं? वे कौन हैं? सौदागर हैं वे, समझो सौदागर हैं वे। पहचानो उन्हें बिटिया मुर्मू, पहचानो। पहाड़ों पर आग वे ही लगाते हैं, उन्हीं की दुकानों पर तुम्हारे बच्चों का बचपन चीत्कारता है, उन्हीं की दुकानों पर तुम्हारे बच्चों का बचपन चीत्कारता है, उन्हीं की गाड़ियों पर तुम्हारी लकड़ियां सब्जबाग देखने कलकत्ता और नेपाल के बाजारों में उतरती हैं। नगाड़े की आवाजें कितनी असमर्थ बना दी गई हैं, जानो उसे। निर्मला पुतुल की कविताओं में आप एक साथ उन सभी स्वरों को महसूस करिए। मैं व्याख्या बिल्कुल नहीं कर रहा, मैं केवल कविताओं तक आपको ले चलना चाह रहा हूं, जिन कविताओं तक आपको नहीं पहुंचने दिया जाता। और पहचानिए एक आदिवासी की आवाज, पहचानिए एक महिला की आवाज, पहचानिए एक उपेक्षित कर दी गई अस्मिताओं की विराट भव्य भारतवर्ष जम्बूद्वीप आर्यावर्ते के सामने कमजोर बना दी गई उन आवाजों को। मेरा कविताओं को ले आने का आपके सामने यही मकसद भी है। अगली कविता का शीर्षक है संथाल परगना। अब नहीं रह गया संथाल परगना, बहुत कम बचे रह गए हैं अपनी भाषा और वेशभूषा में यहां के लोग। बाजार की तरफ भागते, सब कुछ गड्ढमड हो गया है इन दिनों यहां।
सब कुछ गड्ढमड हो गया है इन दिनों यहां, उखड़ गए हैं बड़े बड़े पुराने पेड़। कविता कई बार चूंकि भाषण नहीं होती तो इशारे में बात करती है और आपसे उम्मीद करती है कि आप पेड़ की व्यंजनाएं, जैसे इस उखड़ गए जो बड़े बड़े पेड़, इन पेड़ को केवल पेड़ मत समझिए, उस पूरी सभ्यता को समझिए, उस पूरी विरासत को, संघर्ष को समझिए जिसको वो पेड़ से कवित्री प्रतीक के रूप में जोड़ रही है। सब कुछ गडमड हो गया है इन दिनों यहां, उखड़ गए हैं बड़े बड़े पुराने पेड़ और कंक्रीट के पसरते जंगल में खो गई है इनकी पहचान। काया पलट हो रही है इसकी। तीर, धनुष, मांदल, नगाड़ा, बांसुरी सब बटोर लिए जा रहे हैं लोक संग्रहालय। समय की मुर्दा गाड़ी में लाद कर इसकी बेहतरी के लिए कुकुरमुत्ते की तरह उगी संस्थाओं में तथाकथित समाज सेवक हैं, अफसर हैं, चमचे हैं, ठेकेदार हैं, बिचौलिए हैं, और वे सब के सब हाथों में खुली रंगीन बोतलें लिए बना रहे हैं राउंड टेबल पर योजनाएं। बोतलों में नशा है, नशे में तैरती, नशे में तैरती गदरई देह वाली कई कई आदिवासी लड़कियां हैं। आदिवासी लड़कियों के पास सपने हैं, सपनों में अधूरी इच्छाएं हैं, भूख है, भूख में दूर दूर तक पसरी ऊबड़ खाबड़ धरती है, धरती पर काले नंगे पहाड़ हैं, पहाड़ पर वीरानियां, बस और क्या है संथाल परगना में। उतना भी बच नहीं रह गया वह संथाल परगना में जितने कि उनकी संस्कृति के किस्से। एक और कविता मैं आपसे साझा कर रहा हूं निर्मला पुतुल की, अगर तुम मेरी जगह होते। जरा सोचो कि तुम मेरी जगह होते और मैं तुम्हारी, तो कैसा लगता तुम्हें। जरा सोचो कि तुम मेरी जगह होते और मैं तुम्हारी, तो कैसा लगता तुम्हें। कैसा लगता अगर उस सुदूर पहाड़ की तलहटी में होता तुम्हारा गांव और रह रहे होते तुम घास फूस की झोपड़ियों में, गाय बैल बकरियों और मुर्गियों के साथ, और बुझने को आतुर ढिबरी की रोशनी में देखना पड़ता भूख से बिलबिलाते बच्चों का चेहरा, तो कैसा लगता तुम्हें।
कैसा लगता अगर तुम्हारी बेटियों को लाना पड़ता कोस भर दूर से ढोकर झरने का पानी और घर का चूल्हा जलाने के लिए तोड़ रहे होते पत्थर या बिछा रहे होते सड़क पर कोलतार, या फिर अपनी खटारा साइकिल पर लकड़ियों का गट्ठर ला दे भाग रहे होते बाजार की ओर सुबह सुबह नून तेल के जुगाड़ में। कैसा लगता? कैसा लगता अगर तुम्हारे बच्चे गाय बैल बकरियों के पीछे भागते बगाली कर रहे होते और तुम देखते कंधे पर बैग लटकाए किसी स्कूल जाते बच्चे को। जरा सोचो ना, कैसा लगता अगर तुम्हारी जगह में कुर्सी पर डट कर बैठी चाय सुड़क रही होती चार लोगों के बीच और तुम सामने हाथ बांधे खड़े अपनी बीमार भाषा में रिरिया रहे होते किसी काम के लिए। बताओ न कैसा लगता तुम्हें, बताओ न कैसा लगता जब पीठ पर थपथपाते हाथ अचानक मापने लगते मांसलता की मात्रा, फोटो खींचते कैमरों के फोकस होठों की पपड़ियों से बेखबर केंद्रित होते छाती के उभारों पर। सोचो कि कुछ देर के लिए ही सोचो, पर सोचो कि अगर किसी पंक्ति में तुम सबसे पीछे होते और मैं सबसे आगे लगता अगर तुम मेरी जगह काले होते। कभी सोचिएगा गोरा होना कैसे सौंदर्य का प्रतीक बना दिया गया उस देश में जिस देश की गोरा कोई है ही नहीं, सांवले हैं लोग, और उनमें जिनका रंग थोड़ा ज्यादा पक्का है उनको उनको लेकर के आपके सौंदर्य बोध में, आपके सिनेमा में, आपकी कविताओं में, आपके साहित्य में, आपके विमर्श में, आपके जहन में क्या भाव है। निर्मला पुतुल की कविता आपसे सवाल करती है, कैसा लगता अगर तुम मेरी जगह काले होते और चिपटी होती तुम्हारी नाक, पांवों में विवाई होती और इन सब के लिए कोई फवती कस यानी तंज मारता हुआ, और इन सब के लिए कोई फपती कस लगातार जोरदार ठहाका, बताओ न कैसा लगता तुम्हें, कैसा लगता तुम्हें। निर्मला पुतुल की एक कविता और, मिटा पाओगे सब कुछ तो मिटा दो ना भयानक काली रात को जो बरबस उमड़ती घुमड़ती चुपती है मेरी आत्मा को, कैसे मिटा पाओगे मेरी यातना में गूंगी चीत्कार। क्या करोगे क्रूर नजरों और नजरानों का, क्या करोगे क्रूर नजरों और नजरानों का, निपट अकेले जूझ रही हूं जिनसे मेरी नाभि में उठते शूल को, मन सिंहासन पर विराजमान इंसाफ मांगती स्त्री के उठते बलात्कारित सवालों को कैसे मिटा पाओगे। मैं बार बार इसीलिए निर्मला पुतुल की कविता आपसे साझा कर रहा हूं कि एक साथ एक महिला की पहचान, एक आदिवासी की पहचान, एक उपेक्षित तिरस्कृत कर दिए गए भारत के एक भूगोल की नागरिक की पहचान, एक संथाली भाषा बोलने वाले की पहचान, एक गरीब की पहचान, एक मजलूम की पहचान, एक उत्पीड़ित आवाम की पहचान जिन पर लगातार शोषण हुआ। उनका अपना कोई देश नहीं, कोई भाषा नहीं, कोई संस्कृति नहीं, क्योंकि वो कमजोर बना दिए गए। उनकी तरफ से ये कविता निर्मला पुतुल कह रही है। इसलिए कई स्तर हैं निर्मला पुतुल की कविता में, महसूस करिए उन स्तरों को। क्या पांव में चुभे कांटों की तरह कुरेद निकाल फेंकोगे, आत्मा में फंसी हुई पिन, गर्भ में गड़ी हुई जहर बुझी तीर, अंदर ही अंदर नासूर बन टीसती तीस को मिटा पाओगे किसी जन्म में? हजारों स्त्रियों के बचाव में लड़ती जो खुद को बचा नहीं सकी, तेरी हैवानियत से हजारों स्त्रियों की उफनती बेबसी को मेरे बलात्कारित होने का जवाब दे, क्या मिटा पाओगे उन बेबसी को? क्या मिटा पाओगे उन सब की बेबसी? अभी अभी जब बता रही हूं, क्या सुन रहे हो मेरी आवाज? क्या समझा सकोगे खुद को ही अपने जीवन और जन्म के रहस्य? सीधे सीधे पूछती हूं तुमसे रात के सन्नाटे में, क्या कभी कांपती नहीं है तुम्हारी रूह? क्या कुछ भी तुम्हें याद नहीं आता? सुनाई नहीं देती औरतों की हिचकियां और मेरी चुप्पी, क्या तुम्हें सुनाई नहीं देता? क्या तुम सो पाते हो, बेखबर हो नींद में, ले पाते हो खुली सांस? क्या पलक ढंपी आंखों से दिखता नहीं मेरा मासूम चेहरा? अपनी निरीहता का सबूत मांगते? क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुमने किया है कत्ल मेरे विश्वास का? क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुमने किया है कत्ल मेरे विश्वास का? मेरी आबरू को सहेजने के बजाय
चढ़ा दी बलि, ऐसे में तुम पर समर्पित हो कैसे कर लूं यकीन? क्या करूं न करूं बोलो न, कैसे मिटा पाओगे?
मेरा यह संशय, यह दुख, यह दर्द और अंधेरा जो जून से जून तक फैला है। बहुत बहुत धन्यवाद।